नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर सचिन स्वागत और अभिनंदन करता हूँ अपने सभी प्रिय दर्शकों का। जनवरी 2023 चल रहा है, नए साल में प्रवेश कर चुके हैं हम और जनवरी का दूसरा सप्ताह 8 तारीख से लेकर 14 तारीख के मध्य आपके लिए क्या लेकर आ रहा है ये मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। यह जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित होगी। आप जो भी लोग अपनी चंद्र राशि से इस वीडियो को देखेंगे, नाम राशि से देखेंगे, उनको ज़्यादा लाभ होगा। आप वैसे भी अगर आप देखेंगे तो भी आपको लाभ होगा। और ये साल आपके लिए और उन्नतिदायक रहे, इसके लिए हम आपको कुछ उपाय भी बताएंगे जो वीडियो के अंत में होंगे, जिनको देखना भी आवश्यक होगा। आज आपका जन्मदिन है या इस सप्ताह में आपका जन्मदिन है, तो आपको ढेरों ढेरों शुभकामनाएं और आप खुश रहें, प्रसन्न रहें। और अब जानिए साप्ताहिक राशिफल अपनी राशि का। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन के बटन को दबा दें, Facebook और Instagram पर भी हमसे संपर्क जोड़ लें। आपकी राशि के बारे में अब शुभारंभ करते हैं। सप्ताह की शुरुआत में संकेत मिल रहे हैं कि आपकी सारी ऊर्जा धन निवेश और जीवन शैली पर लगेगा। पारिवारिक जीवन की एकता, अखंडता, परिवार की समृद्धि को बनाए रखने के लिए आपको प्रयास करेंगे। यानी कि कहने का मतलब हुआ, आप अपना धन, अपनी सारी ऊर्जा, अपना दिमाग, अपनी जीवन शैली, पारिवारिक जीवन को ऊंचा करने के लिए रखेंगे। यानी खुद से ज़्यादा परिवार को तरक्की दिलाने की कोशिश करेंगे। परिवार के सदस्यों की इच्छाओं का सम्मान करेंगे, उनकी खुशी के लिए काम करेंगे। और जिसका परिवार खुश, जिसके परिवार के सदस्य खुश, वहाँ पर माँ लक्ष्मी का वास होता है, क्योंकि सभी का आशीर्वाद मिलता है। तो ये बहुत ही बढ़िया शुरुआत है। आप अपने जीवन की एकता और अखंडता को बनाए रखेंगे, पारिवारिक खुशी के लिए काम करेंगे। धन प्रवाह बहुत होगा, यानी कि पैसा बहुत तेजी से आएगा, बचत भी होगी, पैसा बचत भी होगी और सभी की इच्छाओं की पूर्ति भी करेंगे। सप्ताह के मध्य में आप काफ़ी सक्रिय रहेंगे, भागदौड़ करेंगे, सामाजिक गतिविधियों में शामिल रहेंगे और सफलता खूब मिलेगी। इसके साथ साथ जीवन साथी अगर है आपका, यानी शादी हो गई है, तो उनकी भूमिका से आपका भाग्य और चमक जाएगा। उनका सहयोग आपको ट्रिपल तरक्की दिला देगा। आप जीवन साथी के साथ मिलकर धन प्राप्ति के नए नए तरीके पैदा कर देंगे। जीवन साथी के साथ मिलकर पैसा और आसानी से आएगा। भाई बहन के साथ रिश्ते बहुत अच्छे रहेंगे। प्रभावशाली मित्रों और रिश्तेदारों के सहयोग से धन बड़ी मात्रा में अर्जित करेंगे। सप्ताह का शेष भाग पैतृक स्थान जाने से आपका जाना हो सकता है। माता पिता के आशीर्वाद से परिवार में धन अर्जित करेंगे और आपको कुछ मानसिक तनाव भी नहीं होगा, यानी समय पूरी तरीके से आपकी मुट्ठी में है।
आठ जनवरी से चौदह जनवरी की बात करें, आठ, नौ, दस तारीख को आप बड़ी बड़े काम करने की योजनाएँ बनाएँगे, बच्चे पढ़ाई लिखाई में पूरी कोशिशें करेंगे, हर काम को हंड्रेड परसेंट आप अंजाम देंगे, हर काम मुस्तैदी से करेंगे, परिवार की खुशियों का ध्यान रखेंगे, अपने मन में शांति का अनुभव करेंगे। ग्यारह बारह तारीख को पैसा धन दिवस होगा आपके लिए, आप इस दिन धन दिवस मनाएँगे। आप काम के सिलसिले में, व्यापार के सिलसिले में बाहर जा सकते हैं, यात्राएँ धन बरसाएँगी। हर छोटी बड़ी छोटी मोटी बात किसी को ना बताएँ, राज को राज रखें। प्रेम संबंध, वैवाहिक जीवन में प्यार टपक टपक कर बरसेगा। मित्रों और सहयोगियों से पूरा सहयोग मिलेगा। चंद्रमा जो है आपको बहुत बली बनाएँगे, बहुत ही शानदार बनाएँगे। आपके थोड़े से खर्चे बढ़ेंगे, सबकी ज़रूरतों का ध्यान रखेंगे, परिवार के इर्द गिर्द आपकी दुनिया घूमेगी। थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, खुशी में पागल मत हो जाइएगा, वरना धोखा भी मिल सकता है। मानवता के नाते आप सभी का भला करेंगे, किसी का बुरा नहीं करेंगे। पैसे आना रुकेंगे नहीं, पैसे आते जाएँगे, बचत भी होगी, राहत महसूस करेंगे, सुकून की सांस लेंगे मिथुन राशि वाले। आठ जनवरी की बात करें तो आप जोश और हिम्मत से कुछ ऐसा काम करेंगे जो बहुत ही मुश्किल होगा, यात्राएँ होंगी, सब कुछ बढ़िया होता चला जाएगा। सेहत का ध्यान रखिएगा, वाहन वगैरह खरीद सकते हैं, आपके संबंध किसी से भी लड़ाई झगड़े वाले नहीं होंगे, जहाँ जाएँगे वहाँ पर प्यार मिलेगा, प्यार देंगे, परिवार से जुड़ कर रहेंगे। नौ जनवरी की बात करें तो कड़ा संघर्ष का दिन होगा, आप तनाव से थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं, लेकिन हिम्मत नहीं हारेंगे। भाई बहन का सहयोग होगा, माता पिता का प्यार होगा, आप अपने निर्णय से सभी को चका चकाचौंध कर देंगे, आपके शानदार फैसले होंगे, कार्यों में सफलता मिलेगी, कड़ी मेहनत का फल मिलेगा, देश विदेश में डंका बाजेगा, नई नौकरी लगने के चांस हैं, आप अपने हक का पैसा, अपने हक की नौकरी, अपने हक का सब कुछ प्राप्त कर पाएंगे, आपके बच्चे आपको बढ़िया परिणाम देंगे। दस जनवरी की बात करें तो कड़ी मेहनत करने का दिन है, किसी भी उद्देश्य की प्राप्ति के लिए कड़ा संघर्ष करेंगे, लेकिन ये संघर्ष सफलता में बदलेगा, कार्य आसान होते चले जाएंगे, भाई बहन का सहयोग होगा, जीवन साथी का सहयोग होगा, आमदनी के नए रास्ते खुलेंगे, आपके बच्चे आपको शुभ समाचार सुनाएंगे, प्रेम संबंध में मिठास बनी रहेगी, नए व्यापार की शुरुआत हो सकती है, आपकी कोई गाड़ी वगैरह आने की खुशखबरी मिल सकती है। ग्यारह जनवरी की बात करें तो सब कुछ यानी गम दुख दर्द हो जाएंगे, छू मंतर, आत्मविश्वास में होगी बढ़ोतरी, कठिन से कठिन काम को कर लेंगे मिनटों में, पैसा भागता चला आएगा, संतान की ओर से शुभ समाचार मिलेंगे, बच्चे पढ़ाई लिखाई में सफल रहेंगे। बारह जनवरी की बात करें तो लक्ष्य को प्राप्ति के लिए जो मेहनत करनी है वो करेंगे, परिवार की खुशियों का ध्यान रखेंगे, नए मित्र मिल सकते हैं, पड़ोसियों से संबंध बढ़िया होंगे, बॉस से रिश्ते अच्छे होंगे, व्यापार को दुगना करने की आप कसम खा लेंगे और दुगनी इनकम भी बढ़ा लेंगे। वाहन ठीक से चलाइएगा, स्वास्थ्य का ध्यान रखिएगा, अनावश्यक बाहरी भोजन से बचिएगा। आपकी मुलाकात किसी अच्छे दोस्त से हो सकती है, आज किसी दोस्त के रूप में आपको नारायण मिल जाएंगे।
तेरह जनवरी की बात करें तो आज आप तनाव और समस्याओं से पूर्ण रूप से मुक्त होंगे। आप परिवार और मित्रों के साथ आनंदित होंगे, कहीं घूमने फिरने जाएंगे, अपनी जश्न को सेलिब्रेट करेंगे, अपनी सफलता को सेलिब्रेट करेंगे, सफलता का जश्न मनाएंगे, वाहन इत्यादि खरीद सकते हैं, पिता से धन प्राप्त होगा, आपके संबंध माता जी से शुभ बने रहेंगे, घर का छोटा बड़ा हर आदमी खुश रहेगा। जिसको कोई तकलीफ भी होगी, कोई बड़ा बुजुर्ग छोटा मोटी तकलीफ भी होगी तो घर में इतनी पॉजिटिवनेस होगी, इतनी खुशी होगी कि वो अपनी तकलीफ भूलकर नाचने लगेंगे। बहुत ही बढ़िया दिन है, जमा पूंजी बढ़ेगी, इन्वेस्टमेंट्स होंगे। चौदह जनवरी की बात करें तो माँ का आशीर्वाद आपके सर पर होगा। संपत्ति खरीदनी है खरीदिए, दिन शुभ है, घर की जरूरतों को पूरा करिए। आज पिकनिक वगैरह में भी जा सकते हैं, जीवन साथी से रिश्ते मधुर रहेंगे, घर पर कुछ अतिरिक्त कार्य निर्माण हो सकता है, छोटा घर बड़े घर में बदलने की योजना बन सकती है, सामाजिक और पारिवारिक उत्सव में भाग लेने के भी रास्ते खुल जाएंगे। ये वक्त होगा आपकी सफलता का, हर दुख दर्द को हटाने वाला है। जनवरी का यह दूसरा सप्ताह मिथुन राशि वालों के लिए आपके लिए खुल गए हैं भाग्य के दरवाजे, मैं यही कहूँगा। और आपको 99% सफलता मिल रही है और लकी नंबर रहेगा सेवन। और बात करते हैं कुछ शक्तिशाली उपायों की जिनसे हमारा वक्त 500 नहीं 1000% बेहतर हो जाएगा। क्या है वो उपाय? आपने पूरा वीडियो देखा अपनी राशि का। अब बात करते हैं कि कैसे और समय को बेहतर बनाया जाए। तो उपाय क्या करना है? हनुमान जी की उपासना करनी है, शिव जी की उपासना करनी है, जो आप लंबे समय से करते आ रहे हैं। इसके साथ साथ आप लोग मंदिर जाना शुरू कर दें, भगवान विष्णु की उपासना करें, भगवान श्री राम की उपासना करें, मंदिर में जो भी भगवान आपके विराजित हैं उनकी उपासना करें, कुल पुरोहित की सेवा करें, मंदिर में श्रम दान करें। श्रम दान समझते हैं? श्रम यानी शारीरिक श्रम, यानी कोई सेवा करें इस साल बढ़िया रहेगा। और अपनी कमाई का एक छोटा सा हिस्सा उन जरूरतमंद लोगों को दें जो वाकई में जिनको धन की आवश्यकता है या अन्न की आवश्यकता है। तो आपके लिए आने वाला वक्त और भी बेहतर हो जाएगा। और कुत्तों को कुछ ना कुछ खिलाते पिलाते रहें, उनकी सेवा करें, चाहे वो स्ट्रीट डॉग हों, चाहे वो अपने घर के पले हुए डॉग हों, उनकी सेवा अच्छी तरीके से करें, उनको खिलाते पिलाते रहें और आनंद में समय बिताते रहें। तो यही छोटे-छोटे से उपाय अगर आप करते रहे तो ये साल इतना बेहतरीन बीत जाएगा कि आप इसका अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते हैं। तो धर्म से जुड़िए, कर्म से जुड़िए और अपनी कमाई का एक हिस्सा धार्मिक कार्यों में लगाइए। और सेहत को अच्छा रखना है, दिमाग को अच्छा रखना है तो योग, प्राणायाम, मेडिटेशन, सूर्य नमस्कार को अपने जीवन का एक हिस्सा बना लीजिए। सारी जिंदगी स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा, पैसा भी आता रहेगा और सोच विचार भी अच्छे रहेंगे। तो इतना करके देखिए, इतनी सलाह मानिए मेरी, आपका आने वाला 2023 का बचा हुआ वक्त बहुत ही बेहतरीन होगा और वर्तमान से, आज से ही आप धनवान बनने शुरू हो जाएंगे।
तो यही थी आपके लिए स्पेशल टिप्स। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, बेल आइकन के बटन को नहीं दबाया है तो दबा दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जन्म कुंडली बनवाना चाहते हैं तो दिए गए नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। आपका समय बहुत ही शुभ हो, ऐसी हम ईश्वर से मंगल कामना करते हैं। नमस्कार।